ऑफिस में कई सारे मुसीबतें, कई सारे परेशानियां मुझे ये देखने को मिला। जैसे पूछा गया कई बार, आप bihar से हैं, लगते तो नहीं हैं। अगर वो अच्छे इंग्लिश बोलता है उसमें भी लोग शक करते हैं कि आप बहुत अच्छे इंग्लिश बोल नहीं सकते क्योंकि आप bihar से हैं। आखिर ऐसा क्या है कि बिहारी जो है, कोई एक bihar का बच्चा जो है, कोई bihar का व्यक्ति जो है, इन सपनों को पूरा नहीं कर सकता है। नमस्कार साथियों, मेरे छात्रों, आप सभी मुझे जानते ही होंगे। मेरा नाम जसवंत कुमार है और मैं bihar के एक छोटे से गांव से हूं जो कि गया ज़िला में पड़ता है। मेरे बचपन की पढ़ाई जो है वो गया के इस छोटे से गांव में हुआ, एक वैसा जगह जहां के लोग जो है अक्सर वहीं सिमट करके रह जाते हैं, ना तो अपने ज़िले से, राज्य से, या हम कहें कि देश से बाहर जाना तो बहुत ही काल्पनिक बातें हो जाती है। मेरी बचपन की पढ़ाई गांव में ही हुई, सरकारी स्कूल से, एक ऐसा स्कूल जिसमें कि बच्चे आज भी कल्पना नहीं कर पाते हैं कि क्या हम bihar से बाहर निकल सकते हैं। जी हाँ, मैं जब स्कूल जाता था तो मुझे भी कई सारे परेशानियों को देखने को मिला, जैसा जनरली जो है सरकारी स्कूल में देखने को मिलता है। जब भी मैं स्कूल में गया हमेशा से यही सोचता रहा कि कैसे मैं बाहर निकल पाऊँगा। थोड़ा मैं लोगों को जब टीवी पर देखा तो कैसे मैं टीवी में आ पाऊँगा। मुझे बहुत ही गौरवान्वित महसूस हो रहा है कि मैं आज आप लोगों के बीच में आया हूँ और bihar से भी बाहर हूँ और कई बार देश से भी बाहर दौरा करने का मौका मिला है। मैं जब स्कूल में गया तो स्कूल में अगर ट्रेंड की बात किया जाए तो बच्चे जनरली जो होते थे किसी छत का नसीब नहीं हो पाता था। वो ऊंचे वर्ग के लोग जो होते थे उनको थोड़ा छत नसीब होता था। छोटे वर्ग के लोग जो होते थे उनमें क्या होता था कि उनको जाकर के पेड़ के नीचे जो है बोरे पर बैठना होता था। और एज यूजुअल मैं भी घर से बोरा लेकर के जाया करता था। या तो वो जूट का बोरा हो सकता था या फिर जो हम इस्तेमाल करते हैं और अन्य सामग्री के लिए। हमारे बोरे काफ़ी बड़े होते थे। वो इसलिए नहीं कि हम बहुत अच्छे से कंफर्ट तरीके से बैठ सकें, वो इसलिए होता था कि हमारे बोरे जितने बड़े होंगे और हम जिस पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं उससे गिरा हुआ फल हमारा होगा। हमें ये लालायित करता था कि हम प्रत्येक दिन स्कूल जाएं और हम इससे और भी खुश रहें। तो कभी जामुन के पेड़ के नीचे, तो कभी हम जो है आम के पेड़ के नीचे में बैठे। फिर जब मेरी माध्यमिक स्कूल की पढ़ाई पूरी हुई, मैं जब अपने गांव से पहली बार शहर गया मैट्रिकुलेशन का एग्ज़ाम देने के लिए, तब मैंने शहर में देखा कि कितनी चहल पहल है, लोग कितने जो है अलग अलग काम को कर रहे थे। अदरवाइज़ गांव में तो मैं केवल यही देख पाता था कि गांव में लोग खेती कर रहे हैं, गांव के लोग गांव में ही सिमटे हुए हैं। इससे ज़्यादा मैं कभी सोच ही नहीं पाया। जब मैं शहर गया तो मेरी जो है इंटरमीडिएट की पढ़ाई पूरी हुई किसी तरीके से, बहुत अच्छे बहुत बेहतरीन नहीं, क्योंकि मैं बहुत सारे परेशानियों को झेल रहा था। एक तरफ अगर देखा जाए मेरे पिताजी किसान रहे हैं, फाइनेंशियल इशूज़ भी मुझे बहुत सारे परेशान किए। उसके अलावा मैंने ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया जिससे कि मेरी फाइनेंशियल स्थिति जो है थोड़ी अच्छी हो। किसी प्रकार से इंटरमीडिएट की पढ़ाई मैंने पूरी की। बहुत अच्छा गाइडलाइन नहीं, बहुत अधिक जो है चारों तरफ से मुझे ये नहीं बताया गया कि आपको ये करना है, ये ऑप्शंस हो सकते थे।
मैं केवल और केवल दूसरों को देख करके, दूसरों को समझ करके, या फिर मुझे लगता था कि इनके तरह मुझे बनना है, इन चीज़ों से ही मैंने अपना रास्ता चुनना शुरू किया। और मैंने इंटरमीडिएट के बाद अपनी पढ़ाई के लिए जो है, इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए मैं पहली बार bihar से बाहर गया चेन्नई के लिए। चेन्नई में मैंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी की और पढ़ाई पूरी करने के दरमियान मुझे भी वो तमाम समस्याएं सब जो है सता रही थी, परेशान कर रही थी, जो फाइनेंशियल इशूज़ की होती हैं। मैंने उस दरमियान भी ट्यूशन पढ़ाना नहीं छोड़ा। इस बीच में जब मैंने कंप्यूटर की पढ़ाई जब पूरा कर रहा था तो मैंने सॉफ्टवेयर के बहुत अच्छा जो है ज्ञान जो है अर्जित किया और मैंने कई सारे लाइव प्रोजेक्ट भी किए अच्छे अच्छे कंपनियों के लिए एज ए फ्रीलांसर, और जिससे मुझे बहुत अच्छा जो है एक अनुभव प्राप्त हुआ। कॉलेज की पढ़ाई मैंने पूरी की। कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के बाद मैंने जॉब करना शुरू किया IT company में। बहुत अच्छा, सब कुछ बहुत लग्जरी, बहुत बेहतरीन। मुझे लगा कि वाकई जो मैं सपना भी नहीं देख सकता था उसको मैंने बदल लिया। लेकिन ऑफिस में कई सारे मुसीबतें, कई सारे परेशानियां मुझे ये देखने को मिला। जैसे पूछा गया कई बार, आप bihar से हैं, लगते तो नहीं हैं। ये लाइन मुझे खटकती गई और मुझे लगने लगा ये बातें कि आखिर ऐसा क्या है कि बिहारी जो है, कोई एक bihar का बच्चा जो है, कोई bihar का व्यक्ति जो है, इन सपनों को पूरा नहीं कर सकता है। अगर वो अच्छे इंग्लिश बोलता है उसमें भी लोग शक करते हैं कि आप बहुत अच्छे इंग्लिश बोल नहीं सकते क्योंकि आप bihar से हैं। आप फाइनेंशियली अगर मजबूत हैं तो आप इतने अच्छे कैसे हैं, आप bihar से हैं क्या, आप लगते तो नहीं हैं, बहुत अच्छे तरीके से आप कुछ कर रहे हैं। तो ये इंटरफेरेंस होता था। और मैं जब बीच बीच में अपना गाँव आया, मैं अपना गाँव गया, तो मुझे ये महसूस हुआ कि जिस सोसाइटी से, जिस समाज से हम निकल करके आज यहाँ से वहाँ तक पहुँच गए, लोग समझ भी नहीं पा रहे थे कि हम कहाँ हैं। और वास्तविकता तो यह है कि जब मैं फिर से उस स्कूल में गया जहाँ मैं लगभग 15-20 वर्ष पहले पढ़ा था, जब मैं उस स्कूल में देखा कि आज भी स्थितियाँ जस की तस है उस स्कूल की, आज भी बच्चे वही पेड़ के नीचे, आज भी बच्चे वही बोरे पे बैठ रहे हैं और आज भी उनकी स्थितियाँ वैसे ही हैं। तो जब मैं आज भी गांव जाता हूं और बच्चों की वो तमाम स्थितियां को देखता हूं कि स्कूल में आज भी वैसे ही वो पढ़ रहे हैं, मुझे बहुत जो है अपनी पुरानी घटनाओं के विषय में याद आता है। मैं आपको अपने एक घटना के बारे में आपसे शेयर करना चाहूँगा कि जब मैं कॉलेज गया था अपने मित्रों के साथ पढ़ने के लिए, बहुत ही एक एक रुपये जोड़ करके मेरे पिताजी ने जो है मुझे पैसे दिए थे कॉलेज के फ़ी भरने के लिए। पहले वर्ष की पढ़ाई तो पूरी हो चुकी थी, दूसरी वर्ष के पढ़ाई के दौरान ऐसा हुआ कि मैं पूरे फ़ी को अपने घर से लेकर के गया था और पूरा फ़ी जब मैं ऑटो से, स्टेशन से ऑटो से जब मैं जा रहा था कॉलेज के तरफ से, मेरा बैग खो गया। बैग खो गया, यूँ कहें कि बैग छूट गया। और वैसी स्थितियाँ में मैं समझ नहीं पा रहा था कि कॉलेज की फ़ी को भरूँ तो कैसे भरूँ। और मेरे दिमाग में, मेरे जहन में बस एक ही बात आता था कि मेरे पिताजी का ये वर्षों का जमा किया हुआ पूंजी था, पैसा था, जिसको कि मैंने एक झटके में जो है यहाँ से ख़त्म कर दिया।
वैसी स्थिति में मेरे मित्र, मैं और सब मिल करके जो है इस घटनाओं से जो है जूझ रहे थे। सब ने मिल करके मेरा सहायता किया और कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने में एक तो जो फाइनेंशियल इशूज़ के लिए मैं ट्यूशन पढ़ा रहा था उसको भी पूरा करते गया और साथ साथ में कॉलेज के लिए अपना फी भी भरा। मेरे साथ एक और मित्र थे, वो अंततः जो है कॉलेज के अंतिम पड़ाव तक नहीं पहुंच पाए। हम लोगों ने सब मिल करके उनकी मदद की और आज वो भी बहुत अच्छे एक सॉफ्टवेयर कंपनी में बहुत अच्छी नौकरी कर रहे हैं। तो मैं इन चीज़ों को जब देखता हूँ, इन घटनाओं को वापस जा करके मुड़ करके देखता हूँ, तो मैं थोड़ा सा इस दहशत में रहता हूँ कि आज के बच्चे भी अगर इन चीज़ों को झेल रहे हैं, इन परिस्थितियों से गुजर रहे हैं, और गुजरना भी लाजमी है क्योंकि bihar उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो लगभग 80 से 90% लोग कृषि पे आश्रित हैं। वो किसान हैं और अपने बच्चों को पढ़ाना चाह रहे हैं। उन बच्चों को नहीं तो बहुत अच्छा गाइडलाइन मिल पाता है और ना तो बहुत अच्छे से समझ पाते हैं कि हमें पढ़ करके क्या प्राप्त करना है। मैं जब कंपनी में था, कंपनी के लिए नौकरी करने लग गया, तब जब मैं वापस गांव आया, मुझे यह रियलाइज हुआ, यह महसूस हुआ कि मुझे अपने समाज के लिए भी कुछ करना है। और तब मेरे दिमाग में, मेरे जहन में ये बैठ गया कि अगर समाज ने मुझे इतना कुछ दिया है जो कि मुझे फर्श से अर्श तक पहुंचा दिया है, मैं इस समाज को कुछ ना कुछ तो बेहतरीन दूंगा। और तब मैं शिक्षण कार्य में जुड़ा। इसके लिए सबसे पहले मैं सिविल सर्विसेज से जुड़ा। लगभग 2 से 3 वर्ष तक गहन अध्ययन सिविल सर्विसेज के लिए मैंने प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तक के एग्जाम्स में जो है अपीयर हुआ। और उसके बाद मैं चूंकि रुक नहीं सकता था, वैसा कहा जाता है ना कि एक इंजीनियरिंग का छात्र जो होता है किसी भी तौर तरीके से रुक नहीं सकता है, उसके अंदर एक जो डायनेमिक क्रिएटिविटी बनती है उसके आधार पर कभी वो रुक नहीं सकता। और मैंने तब जो है गहन अध्ययन के बाद जो है शिक्षण का कार्य शुरू किया। शिक्षण के दौरान मैंने बहुत बड़े बड़े कंपनियों के साथ, बहुत बड़े अच्छे अच्छे शिक्षण संस्थानों के साथ जुड़ा। हमें हमेशा जो है बहुत बेहतरीन जो है वो मौका मिला और इसका कारण एकमात्र है कि मेरा अथक प्रयास, निरंतर प्रयास और बच्चों के लिए जो मेरा निस्वार्थ एक होता है, मेरा एक पैशन जो है, वो सब मिल करके जो है एक साथ में जाकर के जुड़ा। तो मैं बच्चों को आज जो है यूट्यूब पर मुझे लाखों बच्चे जो है वो फॉलो करते हैं और मुझे बहुत खुशी मिलता है। और भी बड़ी खुशी की बात यह है कि देश के सबसे ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म, जाने माने भारत के जो है आपके शिक्षक khan sir के साथ मैं जुड़ा हुआ हूं और लगभग लाखों छात्रों को जो है मैं यहाँ पर प्रशिक्षित करता हूं। मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो ये मेरी जर्नी थी, ये मेरी स्टोरी थी जो मेरे स्ट्रगल के फेज से रहा है। तो मेरी जर्नी तो बहुत बड़ी है, लेकिन मैं फिर भी जो है इसको बहुत ही शॉर्ट में, बहुत ही छोटे स्तर से मैं आपको बताना चाहा, क्योंकि मेरी जर्नी से ज़्यादा महत्वपूर्ण है अब आपके जीवन की आपकी जर्नी, जिसके लिए मैंने बहुत ही विशेष रूप से सोचा है और ये सोचा है कि आपको मैं कैसे निखार सकूं। हालांकि मेरा प्रयास तो प्रत्येक दिन होता है, हर एक समय होता है कि मैं आपको और बेहतर कैसे बनाऊं। तो आप तैयारी अगर करते हैं बीपीएससी की या फिर bihar के किसी भी एग्जाम्स के, तो आपके मन में ये चल रहा होगा कि सर अब इसके लिए क्या करें। तो मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतर रणनीति लेकर के आया हूं और वो रणनीति ये हो सकता है कि मैं हमेशा से बच्चों को क्लास में भी इन बातों को कहता हूं कि अगर आपको सफल होना है सरकारी परीक्षा में, सरकारी एग्जाम्स के लिए, चाहे बीपीएससी की बात करें या फिर और कोई भी पर्टिकुलर एग्जाम की बात करें, तो उसके लिए सबसे बड़ा मूल मंत्र जो होता है वो मेरे तरफ से दो होता है। सबसे पहला ये कि जो आपकी तैयारी कर रहे हैं आप, वो आपको एकदम अनुशासन में करना है। अनुशासन इन the sense ये हुआ आपका कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके दिमाग में और आपका जो आगे का रणनीति है वो केवल तैयारी को लेकर के होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप इस नैया पे भी बैठे हुए, उस नैया पे भी बैठे हुए। तो पहली बात है तो ये समझ में आ गया कि अनुशासन के साथ में करना है, आपका भटकाव नहीं होना चाहिए। दूसरी बात ये है कि आपको इसमें कंटिन्यूअस एक पेशेंस के साथ, एक धैर्य के साथ लगा हुआ रहना है। तो धैर्य के साथ आप तभी लगेंगे जब आपका जो है माइंडसेट एकदम क्लियर होगा कि हमें इस एग्जाम को क्लियर करना है। नहीं तो आप क्या करोगे कि 6 महीने तैयारी करोगे, 1 साल तैयारी करोगे, आप एक बार फेल हुए आप उस एग्जाम को छोड़ देते हो, आपको लगता है कि मुझे तैयारी नहीं करना चाहिए, जबकि सबसे बड़ा जो गलती है आपका यही होता है। ठीक है, जैसे कहा जाता है ना कि आप मान लो सीढ़ी चढ़ रहे हो और आपने आधी से अधिक सीढ़ियां चढ़ ली है और अगर आपको लग रहा है कि आप नहीं चढ़ पा रहे हो तो आपको अगर उतरना भी है तो वैसे ही आपको आधी सीढ़ियां उतरनी पड़ेगी। तो जब आप चढ़ चुके हैं और दोबारा जब आगे भी बढ़ेंगे तो शून्य से आपको शुरू करने की जरूरत नहीं है, आप वहीं से ऊपर चलेंगे। तो एक पेशेंस के साथ आपको इन कार्यों को करना होगा। तो पहला बात जो हमने कहा कि एक अनुशासन रखना है आपको अपने जीवन में कि आपको ये करना है तो वही करना है। दूसरा, पेशेंस के साथ, मतलब धैर्य के साथ आपको आगे कंटिन्यू रहना है। लगभग 2 से 3 वर्ष आपको इसमें एक बेहतर तैयारी के लिए हम मान करके चल रहे हैं बहुत अच्छे से। अगर आप सामान्य भी पढ़ने में है, बहुत अधिक तेज नहीं है, तब भी मुझे नहीं लगता है कि इससे अधिक जो आपको करने की जरूरत पड़ेगी। अब चलिए इसके बाद की बात करते हैं कि सर हम कैसे इन चीज़ों को और बेहतर करें। ज़्यादातर बच्चे जो हमारे bihar से होते हैं वो एकदम से पढ़ने में औसतन होते हैं, एकदम सामान्य होते हैं, बहुत बेहतरीन नहीं होते हैं। और मेरी दिलचस्पी सबसे अधिक होती है जो या तो उन कमजोर बच्चों में होता है या तो वो औसतन पढ़ने में होते हैं। क्योंकि कोई तेज बच्चा है उसको भी अगर क्लियर करवा रहा हूं मैं तो उसमें कोई बहुत बड़ी जो है इसमें बड़ाई वाली बात नहीं है। लेकिन जो कमजोर बच्चा है या फिर सामान्य पढ़ने में, अगर उसको मैं करवा पा रहा हूं तो असली सफलता मैं इसमें मानता हूं। तो इसमें क्या करना है कि उन बच्चों को सबसे पहले आप जिस जगह से भी जुड़े हुए हैं सबसे पहले क्या करिएगा कि एक कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स को आप अपना जो है उसमें करिए। जिस भी शिक्षक से आप पढ़ते हैं बहुत अच्छे से पूरा पढ़िए। उसके साथ साथ में क्या करिए कि आप उसको जो है एक बार रिवीजन करिए और रिवीजन के बाद आप उसका मॉक टेस्ट लगाइए। ये काम को आपको बार बार करना है और हर एक सब्जेक्ट के लिए करना है। आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, पॉलिटी पढ़ते हैं, ज्योग्राफी पढ़ते हैं, हर एक जगह पर आपको इसको फेस करके चलना है। ये तो हुआ ये बात है। अब आपके मन में ये भी चल रहा होता है सर कि एक साथ हमारे साथ साइमल्टेनियसली कहे तो कई सारे परेशानियां, जैसे कि मैंने झेला, हो सकता है कि आप भी जो है फाइनेंशियल इशूज से जो है गुजर रहे होंगे। अल्टरनेटिव तौर पर आप जो है ट्यूशन पढ़ा सकते हैं या तो अपने पिताजी को, माताजी को इस बात को समझा सकते हैं कि थोड़ा वक्त लगता है, थोड़ा समय लगता है, और इन समय के बाद जो है जब आपका एक बहुत ही गोल्डन टाइम आने वाला है जब आप एग्जाम को क्लियर करेंगे तो। और हार बिल्कुल भी नहीं मानना है। हमें ये बातें इतिहास से सीखने के लिए मिलता है। जब मैं इतिहास में इन बातों को पढ़ाता हूं तो कई बार बताता हूं बाबर के विषय में।
बाबर अपने जीवन में इतना संघर्ष झेला है, इतना संघर्ष झेला है, इतना चूरा गया है। अगर वाकई इसके विषय में कहा जाए, मात्र 13 से 14 वर्ष का उम्र था बाबर का, इनके पिताजी का मृत्यु हो गया और ये राजा बने थे आपके फरगना के। उज्बेकिस्तान में एक छोटा सा शहर है जिसका नाम था फरगना। जब ये फरगना के शासक बने तो ये क्या सोचे कि मैं समरकंद को जीतूंगा। जब समरकंद जीतने गए तो फरगना में विद्रोह हो गया, और जब वो फरगना आते हैं तो वही समरकंद में विद्रोह हो गया। और इस प्रकार से बाबर के हाथ से ना तो फरगना रहा ना तो समरकंद रहा। और इस समय बाबर एकदम भटके हुए चल रहे हैं। उनकी दादी माँ क्या कहती है, आज बाबर फिर से राजा है, लेकिन कहाँ का ये पता नहीं। बाबर कई जगह पे लड़ा अपने युद्ध को, लेकिन बहुत लंबे समय तक असफलता मिल रहा था, लेकिन डीमोटिवेट नहीं हुआ। और कहा जाता है इस बात को कि बाबर के विषय में बाबर ने क्या कहा, अभी मैदान हारे हैं, सब कुछ नहीं हारे, ये अदम्य साहस और इच्छा शक्ति अब भी जो है मुझे सजदा करने पे मजबूर नहीं कर रही है। और वाकई देखिए, उसके बाद काबुल, और काबुल के बाद जो है भारत में इतने बड़े साम्राज्य की स्थापना किया जिसकी कल्पना भी नहीं कर सकता था कोई और जो है राजा। और आप स्वयं देख सकते हैं इस बात को। तो अगर वो इतने फेलियर होने के बाद भी एक राजा को जमीन पर आना, बात समझिएगा, बहुत कष्टकारी होता है। अगर वो उतना पहुंचने के बाद भी दोबारा शुरुआत कर सकता है, आप एक परीक्षा में अगर डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, फेलियर हो जाते हैं, तो आप इससे छोड़ देंगे क्या? आपको निरंतर प्रयास करना है और अपने जीवन में इन्हीं तैयारियों से, इन्हीं प्रयासों से जो है वो निखार आने वाला है। दूसरा कोई आपके पास में ऑप्शन नहीं है। दूसरी बात है तो ये भी है कि हमारे bihar में ऐसा कहा जाता है इस बात को कि अगर नौकरी करो तो सरकारी, नहीं तो खेती करो तो तरकारी, क्योंकि आपके पास में तीसरा कोई और अन्य ऑप्शन नहीं है। हम ये नहीं चाहते हैं, हम ये नहीं कहते हैं कि केवल और केवल जो है आपको यही देखना है, लेकिन अगर आपका दृढ़ संकल्प है कि हमें ये करना है, वाकई आप इसे हासिल कर सकते हैं। हमें ये तमाम बातें जो है इतिहास से सीखने के लिए मिलता है। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस बात को सुन करके, समझ करके बहुत अधिक प्रेरित होंगे। मेरी छोटी सी जर्नी से आप बहुत कुछ सीखेंगे। अगर आप इन तमाम परिस्थितियों से जूझ रहे हैं, अपने गांव के सरकारी स्कूल से पढ़ करके बड़े हुए हैं, आप बहुत ही कमजोर है सब्जेक्ट में, बहुत ही औसतन है, इससे कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। हम आप सभी के साथ में होते हैं। लाखों की संख्या में आप मुझे फॉलो करते हैं यूट्यूब पर, और कहीं ना कहीं जो है मुझे आप पसंद करते हैं तभी तो फॉलो करते हैं। अपने जीवन की नैतिकता, अपने जीवन का संघर्ष, अपने जीवन के अनुभव जो है हमने आप में भरने की कोशिश की है। तमाम उदाहरण हमारे bihar से जो है वो मौजूद हैं, जो कि छोटे से गांव जहां की ना तो सही तरीके से बिजली पहुंच पाती थी, ना तो सही तरीके से जाने का रास्ता, ना कोई वाहन, जहां से लोग जो हैं गांव से निकल करके शहर तक भी पहुंच पाए। हमने वैसी परिस्थितियों को झेला है। तो आज तो कम से कम bihar के प्रत्येक गांव में मैं मान के चल रहा हूं कि बिजली पहुंच चुकी है। वो जमाना था, वो समय था कि जब हमारे पास केवल लैंप होता था, जाने के लिए कच्चे रास्ते, हम जो है पैदल जाते थे किलोमीटर से किलोमीटर तक अपने स्कूल के लिए। आज ये तमाम सुविधाएं हैं, तो आपको केवल और केवल आपकी आर्थिक स्थिति, मनोस्थिति कमजोर नहीं कर सकती है। अगर आपने ठाना है तो आप कर सकते हैं। चलते चलते मैं आप लोगों से josh talk bihar के विषय में बात करना चाहूंगा। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कि bihar के किसी भी गांव में कोई भी बच्चा पल रहा हो, बढ़ रहा हो, चाहे वो 10वीं की परीक्षा दे रहा हो, इंटरमीडिएट का दे रहा हो, या सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा हो, या फिर किसी भी तरीके से बिजनेस से जुड़ा हुआ हो, कृषि से जुड़ा हुआ हो, प्रत्येक बच्चों के लिए, प्रत्येक व्यक्तियों के लिए एक बहुत अधिक, बहुत बेहतरीन जागरूकता का काम हमारे josh talk bihar ने किया है। और वो इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि आज गांव-गांव तक इंटरनेट पहुंचा हुआ है। एक समय था जब लोग समझ ही नहीं पाते थे कि हमारे bihar से, हमारे गांव से लोग दूसरे राज्य तक या फिर देश विदेश तक जा सकते हैं। आपके सामने ये अनुभव शेयर करने का मौका इस josh talk bihar के साथ में तमाम लोगों का देना होता है और जिससे आप बहुत अधिक प्रेरित होते हैं। आपके लिए बस एक लाइन कहूंगा कि अगर मैं उस गांव से निकलकर वहां पहुंच सकता हूं, अगर और लोग उस गांव से निकल करके वहां पहुंच सकते हैं और ये सच्ची जानकारियां जो है आपको josh talk bihar दे रही है, वाकई आप भी कर सकते हैं। तो मैं thank you so much Josh talk Bihar को भी कहूंगा और bihar के तमाम जनता को, देश के तमाम जनता को करना चाहूंगा, आप प्रेरित रहिए, मोटिवेटेड रहिए और एक बार आप ये सोचिए कि आपको भी इस प्लेटफॉर्म पे आने का मौका मिलेगा, इसके लिए आपको निरंतर प्रयास करना है। Thank you so much.